नमस्कार। टीम लीड करनी है या फिर पब्लिक स्पीकर बनना है, कैसे बने? टीम लीडर तो बन गए आप, आप अपने जॉब एक्सपीरियंस में और अच्छे टारगेट अचीव किया तो आपको टीम लीडर बना दिया। आपके नीचे कम से कम 150 जनों का समूह है, उनको आपको लीड करना है। या फिर कहीं आपको पब्लिक में बोलना है तो कैसे बोले, कैसे प्रभावी बोले, कैसे इफेक्टिव बोले कि सामने वाला व्यक्ति, सामने वाली सभा आपसे मंत्र मुग्ध हो जाए। कैसे बोले, पब्लिक स्पीकर कैसे बने या टीम लीड कैसे करें? अगर आपको पब्लिक स्पीकर बनना है, टीम लीडर बनना है, तो आपको ये बातें ध्यान में रखनी होगी। नंबर वन, अपने आप को जाने। सबसे पहले आप कहीं बोलने जा रहे हो तो अपने आप को जानना कि अपने आप में ऐसी क्या एबिलिटी है, आप किस विषय पर अच्छा बोल सकते हो, आप में किस भाषा पर पकड़ है, आपको किस नॉलेज को पकड़ है। अगर आप अपने आप को जानोगे ना तो आप दूसरों को अच्छी तरह से समझा पाओगे। अगर आप खुद को ही अच्छी तरह से नहीं जानते हो तो आप दूसरों को कैसे अच्छी तरह से समझा पाओगे? आप कभी भी दूसरों को अच्छी तरह नहीं समझा पाओगे। तो सबसे पहले खुद को जाने अच्छी तरह से, देखें कि अपने अंदर ऐसी क्या विशेष पकड़ है। क्या आप पॉलिटिक्स पे अच्छा बोल सकते हो? क्या आप जनरल नॉलेज जीके पर अच्छा बोल सकते हो? क्या आप spiritual अध्यात्म पर अच्छा बोल सकते हो? क्या आप इकोनॉमिक इकोनॉमी के ऊपर अच्छा बोल सकते हो? क्या आप करंट अफेयर्स पर अच्छा बोल सकते हो? क्या आप विदेश में क्या घटना हो रही है, क्या इंसिडेंट्स हो रहे हैं, उन पर अच्छा बोल सकते हो? किस पर आपकी पकड़ है, किस पर आप अच्छा बोल सकते हो? अपने आप को अंदर से जाने कि यार मैं किस सब्जेक्ट पर अच्छा बोल सकता हूं। जिस सब्जेक्ट पर आप अच्छा बोल सकते हो उस पर अपनी पकड़ बनाइए और बस वही पकड़ आपको आगे ले जाए। सेकंड, अपने श्रोताओं को जाने, अपनी ऑडियंस को जाने। ध्यान रखना, कहीं पे भी आप स्पीच देने जा रहे हो, कहीं पे भी आप टीम लीड करने जा रहे हो, तो सबसे पहले जानना होगा कि आपकी ऑडियंस कौन सी है। नरेंद्र मोदी को सबसे अच्छा वक्ता कहा, कहा जाता है अपने प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी को। क्यों? क्योंकि वो जिस राज्य में जाते हैं उस राज्य में वहां के लोगों में बारे में बात करते हैं और जहां वो बोलने जाते हैं उससे पहले उन श्रोताओं की, उन ऑडियंस की जानकारी ले लेते हैं कि मुझे क्या बोलना और किस वक्त और कैसे बोलना है। तो यही आपको किसी विषय पर पकड़ होती है ना, तो आप अच्छा बोल पाते हो। और जब नरेंद्र मोदी अलग-अलग राज्यों में सभा करने जाते हैं और वहां अलग-अलग तरह के भाषण देते हैं ना, तो लोग उनकी तरफ अट्रैक्ट होते चले जाते हैं, लोग उनके ऊपर आकर्षित होते जाते हैं। कैसे? क्योंकि वो ऑडियंस को अपने आप से जोड़ते हैं। कैसे जोड़ते हैं? उनको पता होता है कि मुझे किस जगह क्या बोलना है, तो ये आपको जानना जरूरी है। कहीं पे भी आप जा रहे हो पब्लिक स्पीच देने या टीम लीड करने जा रहे हो तो अपने ऑडियंस को देखना कि आपकी ऑडियंस कैसी है, राजनीति वाली है या पढ़ने वाली है या spiritual वाली है या करंट अफेयर्स वाली है या जीके वाली है, कौन सी आपकी ऑडियंस है। जैसी आपकी ऑडियंस है वैसा आपको बोलना होगा। थर्ड, प्रभावी बॉडी लैंग्वेज। ध्यान रखना, आपको आपकी बोलने पर अच्छी पकड़ है, लेकिन साथ में आपकी बॉडी लैंग्वेज भी अच्छी होनी चाहिए। यह नहीं कि बोलते वक्त आपके हाथ थर-थर कांपे, आप थोड़ा आपको हेजिटेट, हिचक महसूस हो, ऐसा मत करना। अगर आपकी बॉडी लैंग्वेज अच्छी नहीं होगी ना, आप कॉन्फिडेंस से नहीं बोलोगे ना, तो लोगों के ऊपर आपका इफेक्ट अच्छा नहीं जाएगा, लोग आपसे प्रभावित नहीं हो पाएंगे। तो सबसे पहले अपनी बॉडी लैंग्वेज पर ध्यान दें। जितनी ज़्यादा अच्छी आपकी बॉडी लैंग्वेज होगी ना, उतने ज़्यादा ही श्रोता आपसे प्रभावित होंगे और इफेक्टिव होंगे। फोर्थ, कहानियों और किस्सों का प्रयोग करें। ध्यान रखना, अपनी ऑडियंस को अगर अपनी तरफ अट्रैक्ट बनाए रखना ना, कभी-कभी ऑडियंस आप बोलते जाते हो, आप अच्छी नॉलेज की बातें बोल रहे हो, बोलते जाते हो, ऑडियंस बोर होती जाती है। बीच बीच में आपको स्टोरीज और किस्से आपको कहने होंगे, उससे क्या होगा, आप जो बैठे श्रोता वो मनोरंजन करेंगे, हंसेंगे और एंजॉय लेंगे। अगर आप रेगुलर, जैसे आप किसी जीके विषय पे बोल रहे हो, रेगुलर आप बोलते जाओगे तो आपकी ऑडियंस बोर हो जाएगी, आपकी ऑडियंस आपके ऊपर बिल्कुल आपकी तरफ अट्रैक्टिव नहीं होगी। तो अपनी बातों में कहानियों और किस्सों का प्रयोग करें। जितना ज़्यादा कहानी और किस्सों का प्रयोग करोगे ना तो आपकी ऑडियंस को मज़ा आता जाएगा और आपकी ऑडियंस आपकी तरफ अट्रैक्टिव होती जाएगी। आप एक अच्छे पब्लिक स्पीकर बन जाओगे, एक अच्छे टीम लीडर के रूप में आप बन जाओगे। फिफ्थ, जुनून, दृढ़ विश्वास और धैर्य होना चाहिए। पब्लिक स्पीकर बनने के लिए यह नहीं कि आप रातों रात अच्छे पब्लिक स्पीकर बन जाओगे, एक अच्छे टीम लीडर बन जाओगे, नहीं। नरेंद्र मोदी जी आज बोलते हैं तो क्या वो आज ही बोल रहे हैं? वर्षों से वो बोलते आ रहे, छोटे से छोटे स्टेज से लेकर आज बड़े से बड़े स्टेज, पूरे विश्व में जहां उनको बोलने के लिए कहा जाता है वो बोल जाते हैं। कैसे? जुनून, दृढ़ विश्वास और धैर्य से। शुरुआत में वो भी हिचकिचाए होंगे, शुरुआत में वो भी डरे होंगे, शुरुआत में उनको भी कुछ नॉलेज नहीं हुआ होगा, लेकिन धीरे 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 उन्होंने अपने आप को इम्प्रूव किया और आज वो इस लेवल पे पहुंचे हैं कि भारत में ही नहीं विश्व में भी कहीं बोलना हो तो बोल जाते। कैसे? जुनून, दृढ़ विश्वास और धैर्य के बदौलत। सिक्स, नॉलेज। आपको नॉलेज होना बहुत जरूरी है। अगर आपको पब्लिक स्पीकर बनना है, टीम लीडर बनना है, तो आपको हर तरह का नॉलेज रखना होगा। राजनीति से रिलेटेड और करंट में भी क्या चल रहा है, आपको अपने बिजनेस से लेकर विदेश फॉरेन में क्या चल रहा है, अपने आसपास क्या चल रहा है, आपको नॉलेज रखना होगा।
तभी आप वो नॉलेज की बातें आप अपने श्रोताओं को, आप अपने ऑडियंस को बता पाओगे। अगर आपके अंदर नॉलेज नहीं होगा ना तो आप अपनी ऑडियंस को क्या बताओगे, आप अपने श्रोताओं को क्या बताओगे। इसलिए नॉलेज होना आप में बहुत जरूरी है। तो ये छह बातें अगर आपके अंदर होगी ना तो आप अच्छे टीम लीडर, आप अच्छे पब्लिक स्पीकर बन पाओगे।